हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम 15 चैप्टर की सेकंड क्लास, जो कि लास्ट क्लास है मैथ के 15 चैप्टर प्रोबेबिलिटी की लास्ट क्लास है ये, और इसके बाद आपका ये चैप्टर प्रॉपर तरीके से खत्म हो जाएगा और फिर हम इसके बाद 10 चैप्टर शुरू करेंगे सर्कल्स। ठीक है, चलिए मैंने 8 तक क्वेश्चन करा दिए थे, नाइन्थ क्वेश्चन कराने जा रहा हूं। नाइन्थ क्वेश्चन में क्या है कि आपके पास 5 रेड मार्बल हैं, 8 व्हाइट मार्बल हैं, 4 ग्रीन मार्बल हैं और टोटल 17 मार्बल है। सो, टोटल कितने हैं? 17 मार्बल हैं। तो पूछ रहा है आपसे कि बताइए रेड कलर के कितने मार्बल होंगे, की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो बस टोटल रेड कितने हैं? 5, 5/17। फिर पूछ रहा है व्हाइट कलर के, व्हाइट कलर के मार्बल की क्या प्रोबेबिलिटी होगी, तो 8/17। अब पूछ रहा है नॉट ग्रीन, ग्रीन नहीं होना चाहिए। बच्चों जब ग्रीन नहीं होना चाहिए तो ग्रीन को छोड़ दो, बाकी कितने बचे? 8 और 5, 13/17। ठीक है, चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10, क्योंकि अब मैं बच्चों सारी चीजें मैंने लिखवा चुका हूं, तो आपको कैसे ये लिखना है वर्डिंग ये आप समझ गए होंगे। ठीक है, तो अब डायरेक्ट आते हैं टेंथ क्वेश्चन में। कह रहा है एक पिगी बैंक के अंदर 50 पैसे के 100 कॉइन है। भाई 50 पैसे के जो कॉइन्स हैं, ठीक है, 50 पैसे के सिक्के हैं 100, ठीक है, जबकि 50, जबकि एक रुपीस के जो कॉइन है वो 50 है। ठीक है जी, अब कह रहा है जो 2 रुपए के कॉइन है, सिक्के हैं, वो 20 है, और कह रहा है जो 5 रुपए के सिक्के हैं, 5 रुपए के जो सिक्के हैं वो कितने बच्चों? 10 है। ठीक है, अब कह रहा है if it is equally likely to one of the coin will fall out when the bank is turned upside down, what is the probability the coin. हाँ जी, सीधी सिंपल सी बात अगर मैं कहूं कि एक सिक्का हमने निकाला भाई, बात खत्म, इतने सारों में से, तो बताओ 50 पैसे के सिक्के का अप डाउन होने का भाई, ठीक है, अपसाइड डाउन होने का क्या कंडीशन हो सकता है 50 पैसे के कॉइन। तो 50 पैसे के टोटल कितने कॉइन है? 100। और टोटल कॉइन कितने हैं? टोटल कॉइन देखो कितने हैं, 100, 50, 60, 180, तो बस 180, 0 से 0 कट गया, 2 से काट दो, 5/9। तो यानी कि बच्चों 50 पैसे के कॉइन की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 5/9। अगला कह रहा है will not the 5 rupees coin, 5 rupees coin, और वो भी क्या कॉइन क्या है? नॉट, नॉट मतलब 5 रुपए का सिक्का नहीं होना चाहिए, मतलब 5 का सिक्का कितना? 10, उसको छोड़ के बाकी सारे, तो 170 अपॉन 180, 0 से 0 काट दो, 17/18 आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर 11, कह रही गोपी है, गोपी नाम की लड़की है, ठीक है, जिसने भाई एक्वेरियम में मछली खरीदी, ठीक है, अब कह रहे कि उसने शॉपकीपर से जो मछली खरीदी, ठीक है, और उसने रैंडमली एक मछली निकाल ली, ठीक है, जबकि उस एक्वेरियम के अंदर मेल फिश कितनी है? मेल फिश, नर मछली, ठीक है बच्चों, नर मछली है आपके पास पाँच, जबकि फीमेल फिश मादा मछली, मादा मछली है आपके पास कितनी बच्चों? आठ। तो कह रहा बताओ कि अगर एक्वेरियम में हाथ डाल के शॉपकीपर ने कोई फिश निकाली तो वो कौन सी फिश होगी, सॉरी वो इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो मेल फिश है। तो हाँ जी मेल फिश कितने हैं? पाँच, टोटल फिश कितने हैं? तेरह। तो भाई मेल फिश के होने की प्रोबेबिलिटी है पांच बटा तेरह। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर बारह, बहुत सिंपल है भाई ये भी। अब कह रहा है कि एक गेम है जिसमें भाई लिखा हुआ है one two three four five six eight, ठीक है, और जब हम उस गेम को यानी कि उस सर्कल को घुमाते हैं तो उसका एरो जिस भी नंबर पे आता है उसके हिसाब से हम जीतते हैं। तो कह रहा है बताओ इसी हिसाब से एट आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। तो भाई इस पूरे सर्कल में देखो ना एट कितनी बार दिखाई दे रहा है, एक बार, कितने में से? आठ में से, खत्म कहानी। अगला ऑड नंबर, ऑड नंबर, हाँ जी यानी विषम संख्या। तो बच्चों ध्यान से देखना, विषम संख्या, तो भाई एक से लेके आठ तक में विषम संख्या कौन कौन है? एक है, तीन है, पांच है, सात है, तो यानी चार ऐसे नंबर है जो ऑड है, तो कितने में से? आठ में से, एक बटा दो। अगला क्या है? अगला है greater than two, greater than two, दो से बड़ी संख्या, दो से बड़ी, हाँ जी, तो दो से बड़ी संख्या क्या है? तो तीन है, चार है, पांच है, छह है, सात है, आठ है, तो छह संख्याएं ऐसी जो आठ से दो से बड़ी है, तो दो से काटोगे तीन बटा चार। अगला, a number less than nine, less than nine, नौ से छोटा, नौ से छोटा, हाँ भाई तो नौ से छोटा मतलब नौ से छोटे तो सारे ही हैं, आठ के आठ हैं, काट दो, एक आ गया। बस इस तरीके से करना बच्चों, ठीक है। इसी तरह ये देखो थर्टींथ क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक डाई फेंकी गई है, तो भाई डाई फेंकने में छह केस आते हैं, तो कह रहा है बताओ प्राइम नंबर आने के क्या, प्राइम नंबर आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। प्राइम नंबर, भाई प्राइम नंबर जो होते हैं हिंदी में अभाज्य संख्या होती है, और आपको मैंने पहले ही बता रखा है अभाज्य संख्या वो संख्या होती है जो एक से और अपने आप से डिवाइड हो, ठीक है। तो भाई एक से लेकर छह के बीच में अभाज्य संख्या होती है दो, तीन और पांच, तो यानी कि तीन बटा छह कट गया एक बटा दो। अगला कह रहा है number between two to six, between two and six, भाई दो से छह के बीच में कितने नंबर आते हैं? तीन आता, चार आता, पांच आता, मतलब तीन नंबर आते हैं छह में से, तो एक बटा दो। अगला पूछ रहा है ऑड नंबर, ऑड नंबर की प्रोबेबिलिटी, तो ऑड नंबर यानी विषम संख्या, विषम संख्या कितनी है? एक है, तीन है, पांच है, यानी कि तीन संख्या है, कितने में से? छह में से, काट दो, एक बटा दो। तो इस तरीके से करना है, समझ रहे हो बच्चों बात को? चलो उतारो इसको फटाफट, खत्म करो, आज खत्म कर दूंगा मैं ये।
ठीक है, चलिए ये आपने नोट कर लिया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 14 15 छोड़ो, पहले 16 देखो। ठीक है, पहले 16 देखो। आपसे कह रहा है क्या भाई, हाँ भाई कह रहा है 16 में देखो, कह रहा है 12 defective pen are accidentally mixed with 132 good pen. बच्चों नंबर ऑफ गुड पेन यानी अच्छे पेन, गुड पेन, बच्चों गुड पेन है आपके पास 132 और गलती से उसमें 12 डिफेक्टिव पेन, डिफेक्टिव पेन्स, ठीक है, डिफेक्टिव पेन्स जो है वो 12 है। डिफेक्टिव पेन्स क्या है, 12, जो गलती से इसमें मिल गए हैं। तो कह रहा है रैंडमली एक पेन उसमें से उठाया गया, रैंडमली एक पेन, समझ रहे हो बच्चों बात को, एक पेन उसमें से रैंडमली उठाया गया। तो बच्चों जब रैंडमली उसमें से एक पेन उठा लिया तो बत-, कह रहा बताओ इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि जो पेन उठाया गया है वो गुड पेन है, जो पेन उठाया गया है वो गुड पेन है। तो पहले टोटल पेन देखो कितने हैं भाई, टोटल पेन जो हो गए, ठीक है, टोटल पेन हो गए कितने, 144, कितना हो गए 144। तो आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है गुड पेन की। तो बच्चों गुड पेन, गुड पेन कितने होंगे भाई, एक 132 और किससे 144, काटो 12 से, 12 से काटोगे तो 11 बार में, और ये तो प्रोबेबिलिटी कितनी आ गई 11/12।
ठीक है, इसी तरह क्वेश्चन नंबर 18 देखो, फिर 17 करेंगे। 18 में अब बॉक्स कंटेन 90 डिस्क, एक बॉक्स में 90 डिस्क है, ठीक है, और सब पे एक से लेके 90 तक नंबर लिखे हुए हैं, यानी जितने भी डिस्क है ना, एक दो, उस पे जब पहला डिस्क उठाया उस पे एक लिखा हुआ है, दूसरे पे दो लिखा हुआ है, तीसरे पे तीन लिखा हुआ है, चौथे पे चार लिखा हुआ है, इसलिए नाइनटीएथ पे 90 लिखा हुआ है। इस तरीके से हर डिस्क पे नंबर लिखे हुए हैं। अब कह रहा है कि भाई हमने रैंडमली एक उसमें से क्या निकाला, डिस्क निकाला, तो बताओ इन बातों की क्या प्रोबेबिलिटी है। चलो ठीक है जी, पहला कि एक टू डिजिट नंबर है, उसमें दो अंकों की संख्या है। मेरी बात सुनो, दो अंकों की संख्या, अरे भाई एक से लेके नब्बे तक में दो अंकों की संख्या कितनी हो सकती है? तो देखो, अरे एक से लेके नौ तक नंबर तो सिंगल नंबर हुए ना, एक डिजिट के हुए। दस से लेके नब्बे तक दो डिजिट के नंबर होंगे, तो नब्बे में से कितने डिजिट ऐसे हैं जो सिंगल है, तो वो है नौ। तो नौ नंबर हटा दो, तो नब्बे में से नौ गए तो कितने बचे, इक्यावन। तो इक्यावन नंबर ऐसे हैं जो टू डिजिट के हैं, ठीक है। तो नाइनटी काटोगे, नौ निम इक्यासी और नौ धाम नब्बे हो गया, ठीक है। अगला, अगला क्या है, इसी, इसी के अंदर है a perfect square number. Square number, हाँ भाई स्क्वायर नंबर बोले तो क्या, स्क्वायर नंबर क्या कि ऐसा नंबर जो किसी ना किसी का स्क्वायर हो, जैसे एक, एक का स्क्वायर है चार, दो का स्क्वायर है नौ, तीन का स्क्वायर है सोलह, चार का स्क्वायर है, तो ऐसे ऐसे कितने नंबर है, एक है, चार है, नौ है, सोलह है, पच्चीस है, छत्तीस है, और कौन है, उनचास है, फिर क्या है सिक्सटी फोर है, फिर एट्टी वन है, फिर तो हंड्रेड आएगा। तो यानी ऐसे नौ नंबर है बच्चों। कितने नंबर है, नौ। कितने में से, नब्बे में से। काट दोगे एक बटा दस। अगला, अगला क्या बोल रहे हैं, हाँ number divisible by five, divisible by five. बच्चों पांच से डिवाइड होने वाले कौन कौन से नंबर है, एक तो पांच होगा, दस होगा, पंद्रह होगा, बीस होगा, ठीक है, और कौन होगा, पच्चीस होगा, तीस होगा, पैंतीस होगा, चालीस होगा, पैंतालीस होगा, पचास होगा, पचपन होगा, साठ होगा, ठीक है, पैंसठ होगा, सत्तर होगा, पिछहत्तर होगा, अस्सी होगा, और कौन होगा, पिचासी होगा, नब्बे होगा। तो कितने नंबर हो गए ऐसे, दो, दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह, दो एक से लेकर नब्बे तक के बीच में पांच से डिवाइड हो जाएंगे। तो काट दो, अठारह एकम अठारह, अठारह पंजे नब्बे, एक बटा पांच आंसर, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा अ लॉट ऑफ ट्वेंटी बल्ब, कह रहा चार बल्ब में, चार बल्ब में चार बल्ब डिफेक्टिव है, total number of bulb, total number of bulb, ठीक है, बीस, बल्ब की कुल संख्या, बल्ब की कुल संख्या कितनी है बच्चों? बल्ब की कुल संख्या 20, और डिफेक्टिव कितने उसमें? Total number of defective ones bulb, तो कितने बच्चों? 4, यानी खराब बल्ब की संख्या 4 है, खराब बल्ब की संख्या, ठीक है लिख लेना, खराब बल्ब की संख्या, ठीक है। और अच्छे बल्ब की संख्या कितनी है बच्चों? ठीक है, total number of good bulbs, हाँ भाई तो कितने 20 में से अगर 4 खराब है तो सही कितने होंगे? 16, ठीक है। अच्छे बल्बों की संख्या, तो अच्छे बल्बों की संख्या बच्चों 16। अब उसने देखो क्या बोला है, उसने बोला भाई कि प्रोबेबिलिटी निकालो कि जो बल्ब आपने निकाला है ना वो डिफेक्टिव है, ठीक है, डिफेक्टिव बल्ब, ठीक है। तो डिफेक्टिव बल्ब, तो बच्चों डिफेक्टिव बल्ब है कितने? 4 है, कितने में से? 20 में से, काट दो 1/5, ठीक है। अगला कह रहा है सपोज that, अब इसके सेकंड पार्ट में देखो, ये तो फर्स्ट पार्ट था ना, सेकंड पार्ट में देखो कह रहा सपोज that आपने जो बल्ब निकाला है, मान लो आपने जो बल्ब निकाला है आप उसे निकाल के ना वापस साइड में रख देते हो, उसी के अंदर नहीं, मतलब आपने, आपने क्या किया, आपने क्या किया कि बच्चों जो बल्ब निकाला था ना उस बल्ब को उठाया और साइड में रख दिया, जो बल्ब आपने निकाला उस बल्ब को उठा के साइड में रख दिया। तो पहले 20 बल्ब थे, अब एक निकाल के साइड में कर दिया, बल्ब बचे कितने? 19। अब क्या कह रहा है भाई, अब कह रहा है कि जो बल्ब हमने निकाला था ना, जो बल्ब हमने निकाला था समझ लो वो डिफेक्टिव नहीं है, तो डिफेक्टिव नहीं है तो इसका मतलब क्या होगा? अच्छा होगा, यानी हमने जो बल्ब निकाला था वो गलती से अच्छा बल्ब निकल गया, और अच्छा बल्ब निकाल के हमने क्या रख दिया साइड में। तो टोटल बल्ब कितने बचे अब? 19 बल्ब बचे, और पहले सही बल्ब कितने थे? 16, लेकिन सही वाला एक उठा के हमने साइड में रख दिया तो बचे कितने भाई? 15 बचे। तो कह रहा अब बताओ कि अब हम दोबारा बल्ब निकालते हैं और वो फिर से नॉट डिफेक्टिव आता है, फिर से नॉट डिफेक्टिव यानी कि गुड, नॉट डिफेक्टिव बल्ब मतलब अच्छा बल्ब, अच्छा अच्छा बल्ब, ठीक है। तो बच्चों पहले बल्ब अच्छे थे 16, एक निकाल के साइड में रख दिया, बचे 15। हाँ भाई तो टोटल थे 20, लेकिन अब एक साइड में रख दिया तो बचा कितना? 19। तो यानी अब की बार अच्छा बल्ब निकालने की प्रोबेबिलिटी कितनी रही? 15/19। कितनी रही? 15/19। ठीक है बच्चों, चलिए तो क्वेश्चन नंबर 18 भी हो गया, ठीक है।
हाँ, अब एक क्वेश्चन नंबर 23 ये देख लो, कह रहा है एक सिक्के को आठ बार, एक सिक्के को तीन बार उछाला। तो बच्चों याद करो, सिक्के को तीन बार उछालने में मैंने कितने केस बताए थे आप लोगों को? मैंने आठ केस बताए थे, क्योंकि सिक्के के पहलू होते हैं दो, और कितनी बार उछाल रहे? तीन बार, तो दो की पावर तीन कितने हो गए? आठ। तो क्या बनता है, मैंने बताया था ना, चार बार हेड लिख लो, चार बार टेल लिख लो, दो बार हेड लिख लो, दो बार टेल लिख लो, दो बार हेड लिख लो, दो बार टेल लिख लो, फिर हेड लिखो, फिर टेल लिखो, फिर हेड लिखो, फिर टेल लिखो, फिर हेड लिखो, फिर टेल, फिर हेड, फिर टेल। इस तरीके से आठ केस बनते हैं। ठीक है, कितने केस बनते हैं? आठ केस। अब इन आठ केस में उसने बोला है कि भाई हम ना एक गेम खेल रहे हैं। क्या गेम खेल रहे हैं? सिक्के उछाल के देख रहे हैं, अगर तीन बार लगातार या तो टेल आ जाए और तीन बार लगातार या तो हेड आ जाए, तब तो वो जीतेगा, और अगर तीन में से एक भी बार कम आ गया या हेड या टेल तो वो हार जाएगा। तो देखो भाई, विनिंग, विनिंग के लिए शर्त क्या है, जल्दी बताओ, विनिंग के लिए शर्त क्या है? विनिंग के लिए, जीतने के लिए शर्त यह है, या तो तीनों बार हेड आए या तो तीनों बार टेल आए, नहीं तो हार जाएगा। तो ऐसे कितने केस है जब तीनों बार हेड या तीनों बार टेल आ रहा है? तो दो केस है, कितने में से? आठ में से कट गया एक बटा चार, तो यानी उसके जीतने की प्रोबेबिलिटी है एक बटा चार, और हारने की होती तो बीच वालों को उठा लो, तीन बटा चार हो जाएगा। ठीक है, चलो इसे नोट करो, फिर आगे बताता हूं, फिर आपको ताश के पत्ते बताता हूं। चलिए बच्चों ये नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है। नेक्स्ट देखो, हाँ भाई, अब होते हैं ताश के पत्ते, ठीक है। ताश के पत्ते में बच्चों 52 कार्ड्स होते हैं। कितने कार्ड्स होते हैं? इतने पत्ते होते हैं जो चार हिस्सों में, चार सूट में बटे होते हैं। कितने सूट में? चार सूट में बटे होते हैं बच्चों। पहले सूट का नाम है डायमंड, जिसे हम लोग ईंट का पत्ता कहते हैं और सिंबल कुछ ऐसा होता है। अगला होता है हार्ट, ठीक है, जिसे हम लोग पान का पत्ता कहते हैं और ये हार्ट जैसा ही होता है। अगला होता है बच्चों स्पेड, ठीक है, ये कुछ देखने में ऐसा होता है, ऐसे ही होता है ना। और अगला क्या होता है? ऐसे नहीं होता, ऐसे होता है, ठीक है, मतलब समझ जाओ यार, ऐसे ही होता है मेरे को, मेरे हिसाब से तो शायद ऐसे ही होता है, ठीक है। और अगला होता है क्लब, ठीक है, इसे कहते हैं चिड़ी का पत्ता और इसे कहते हैं हुक्म का पत्ता, ठीक है जी। चलो तो बच्चों इस तरीके से है। अब मैं ये बताना चाहूंगा कि सबके अंदर एक एक किंग होता है भाई, और इन्हीं जब किंग है तो क्वीन भी होएगी, और जब क्वीन है तो उनका एक एक गुलाम भी होता है, वजीर जिसे हम लोग कहते हैं, गुलाम, जैक। और अब क्या है भाई, राजा का अपना कोई चेहरा होता है, रानी का भी अपना कोई चेहरा होता है, और भाई जैक का भी कोई अपना चेहरा होता है, इसलिए इनको फेस कार्ड्स कहा जाता है, चेहरा पत्ता। और इनकी संख्या होती है बच्चों बारह। कितनी होती है? बारह, जिसमें से छह लाल कलर के होते हैं, सिक्स रेड वाले होते हैं फेस कार्ड, और सिक्स ब्लैक वाले होते हैं फेस कार्ड। ठीक है जी, कोई दिक्कत? ठीक। अच्छा, इसके बाद एक आता है एस, जिसे हम ए से डिनोट करते हैं, एस, एस इक्का, ठीक है। ये चार होते हैं, दो लाल कलर के और दो काले कलर के। उसके बाद न्यूमेरिकल होते हैं, दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस तक होते हैं। न्यूमेरिक कार्ड कहते हैं इसको। दो से दस, दो से दस और दो से दस। और इस तरीके से हर सूट में तेरह कार्ड होते हैं। हर सूट में कितने कार्ड होते हैं? तेरह कार्ड होते हैं। और टोटल भाई रेड वाले 26 कार्ड होते हैं और ब्लैक वाले भी 26 कार्ड होते हैं। और इस तरीके से बच्चों हमारा ये पूरा कार्ड जो है इन पार्ट्स में बटा होता है। अब इसके बारे में जानकारी मैं आपको जल्दी से इसको नोट करो, फिर इसकी जानकारी देता हूँ, क्वेश्चंस करवाऊंगा कि किस किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। चलिए आपने नोट कर लिया होगा। हम्म, देखो भाई जरा, हाँ जी, अब जैसे एक एग्जांपल 4 करा देता हूं मैं आपको, फिर और भी करा दूंगा। कह रहा है कि भाई एक कार्ड निकाला गया 52 कार्ड में से, ठीक है। अब कह रहा है बताओ इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो एक एस है, तो बताओ कितने एस होते हैं टोटल, 4, कितने में से, 52 में से, काट दो 1/13। इस तरह कह रहा है अगला एस नहीं होना चाहिए, नॉट एन एस, इक्का नहीं होना चाहिए, तो भाई इक्का कितने है टोटल, इक्के 4 है, तो 4 इक्के हटा दो तो बचे कितने, 48 बटा बावन, काट दो 4 से, 12/13 आंसर। इतना सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। अब जैसे तुम क्वेश्चन नंबर देखो, क्वेश्चन नंबर देखो फिफ-, फोर्टीन, फोर्टीन में कह रहा है कि, अ, एक कार्ड निकाला गया 52 कार्ड में से, 52 कार्ड में से कितने कार्ड निकाले, एक कार्ड निकाला। अब भाई उसमें यह पूछ रहा है आपसे a king, a king of red colour, Lal colour का बादशाह, a king of red colour, Lal colour का बादशाह, तो भाई टोटल लाल कलर के बादशाह है कितने, 2 है, ठीक है, कितने में से, 52 में से, काट दो 1/26, ये हो गया इसका फर्स्ट पार्ट 14 का, 14 का सेकंड पार्ट। हाँ क्या कह रहा है, अ फेस कार्ड, चेहरा पत्ता। हाँ भाई टोटल फेस कार्ड कितने होते हैं, 12, कितने में से, 52 में से, काट दो 4 से, 4 तिया और ये 13, 3/13। थर्ड। अगला क्या बोल रहा है, a red face card, a red face card, लाल चेहरा पत्ता। अरे टोटल पत्ते होते हैं 12 चेहरे पत्ते, जिसमें 6 लाल 6 काले, तो 6/52, काट दो 2 से, 3/26। फोर्थ, आ स्पेड, स्पेड, अरे भाई स्पेड तो पूरा एक सूट हो गया ना, स्पेड हुकुम का पत्ता, स्पेड मतलब हुकुम का पत्ता, ये तो पूरा पूरा का पूरा क्या हो गया, पूरी पूरी सूट हो गई, पूरी पूरी प्रजाति हो गई। तो पूरे स्पेड में कितने कार्ड होते हैं, तेरह, कितने में से, बावन में से, कट गया एक बटा चार। पांचवा, the queen of diamond, a queen of diamond, हाँ भाई हिंदी में क्या लिखेंगे, ईट की बेगम, ईट की बेगम। हाँ भाई तो एक बात बताओ, डायमंड तो एक अकेला सूट है ना, और हर सूट में एक ही किंग होता है, एक ही क्वीन होती है, एक ही जैक होता है, तो एक ही बेगम होगी, कितने में से, बावन में से, बस बात खत्म। समझ रहे हो ना बात को, इस तरीके से करना है, इतना आसान आसान से क्वेश्चन है, नकली नकली से। हाँ अगला देखो, जैसे ये क्वेश्चन देखो पंद्रह देखो, कह रहा है आपके पास पांच ही पत्ते हैं बच्चों, कौन कौन से बच्चे, एक है टेन का पत्ता, एक है जैक, एक है क्वीन, एक है किंग किंग और एक है एस ऑफ डायमंड, ठीक है, पान का इक्का। तो कह रहा है इसमें से इन पांचों में से एक कार्ड निकाला गया, ठीक है, तो बताओ इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो क्वीन का पत्ता है। भाई क्वीन का पत्ता चाहिए हमें, तो क्वीन दिख कितनी रही है, एक ही तो दिख रही है, कितने में से, पांच में से, एक बटा पांच। अगला कह रहा है, कह रहा है कि if the queen queen if the queen is drawn and put aside, कह रहा है कि जो क्वीन निकली ना, जब हमने पहली बार में क्वीन निकाली, क्वीन निकाल के साइड में रख दो, भाई क्वीन निकाल के हमने साइड में रख दिया, तो बचे कितने, चार बच गए, ठीक है, कितने बच गए, चार बच गए, ठीक है। तो कह रहा बताओ अब एक एस निकालने की क्या प्रोबेबिलिटी है, इक्का निकालने की। अरे तो इक्का तो एक ही है, कितने में से, चार में से, बात खत्म, ठीक है। ये फर्स्ट, ये सेकंड का ए पार्ट, ए पार्ट, अब बी पार्ट, बी पार्ट में क्या कह रहा है, क्वीन निकालने की प्रोबेबिलिटी, क्वीन। अब एक बात बताओ, जब क्वीन निकाल के हमने साइड में रख दिया, क्वीन है ही नहीं, तो क्या आएगी प्रोबेबिलिटी, जीरो। क्योंकि मैंने क्या बताया कि जब कुछ भी ना हो तो प्रोबेबिलिटी क्या होती है, जीरो होती है। क्या होती है, जीरो, ठीक है। चलो इसे नोट कर लो, फिर एक चीज और बताता हूं, जल्दी से कर लो नोट इसको।
ठीक है, चलो अब देखो एक नया टाइप का क्वेश्चन करा देता हूं और फिर खत्म हो जाएगा ये। अब प्रोबेबिलिटी इससे बाहर नहीं आ सकती। आ, थोड़े लॉजिकल वाले क्वेश्चन जो है वो मैं आपको एग्जाम टाइम पे कराऊंगा, ठीक है। बाकी इससे बाहर कुछ बनता है नहीं वैसे, 90% 95% से ज्यादा अच्छा कवर हमने कर लिया है, ठीक है। अब केस आता है कि जब a die toss is tossed twice, जब एक डाई को दो बार उछाला जाए, एक पासे को दो बार उछाला जाए, एक पासे को दो बार उछाला जाए, ठीक है जी। चलो, तो जब एक पासे को दो बार उछालोगे आप, जब एक पासे को दो बार उछालोगे तो भाई केस तो पासे में छह होते हैं और दो बार उछालने का मतलब छत्तीस केस बनेंगे। तो पासे उछालने पे केस छत्तीस बनते हैं। क्या क्या बनेंगे? वन वन, हो सकता है पहले बार में भी वन आए उछालने पे और दूसरी बार में भी वन आए। हो सकता है वन टू, पहली बार में वन दूसरी बार में टू, हो सकता है one three, one four, one five, one six, ठीक है। और क्या केस हो सकते हैं? Two one, two two, two three, two four, two five, two six. और क्या हो सकता है? Three one, three two, three three, three four, three five, three six. और क्या हो सकता है? Four one, four two, four three, four four, four five, four six. और क्या हो सकता है? Five one, five two, five three, five four, five five, five six. और six one, six two, six three, six four, six five, six six. तो इस तरीके से आपके छत्तीस केस बनते हैं जब एक डाई को, एक पासे को दो बार उछाला जाए, ठीक है। अब इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो मैं आपको कम से कम पांच छह तरीके के क्वेश्चन लिख के दिखा देता हूं। वही क्वेश्चंस आते हैं बार बार और उन्हीं को आपको समझ समझ के करना है। जैसे पहला क्वेश्चन आ गया, प्रोबेबिलिटी निकालो डबलेट की, ठीक है, दोहरे नंबर की, दोहरे संख्या की, दोहरे संख्या की। तो बच्चों दोहरा संख्या मतलब जो रिपीट हो रहा है, तो कौन कौन है? One one, two two, three three, four four, five five, six six. कितने? छह केस। कितने में से? छत्तीस में से एक बटा छह। और क्या हो सकता है? और क्या हो सकता है? Even number, even number on a die, on a die, ठीक है, डाइस, ठीक है, एक पासे पर, एक पासे पर सम संख्या, एक पासे पे कम से कम सम संख्या हो। तो ऐसे कितने हैं जिन पे सम संख्या है? तो भाई देखो, एक तो आपकी ये वाली लाइन हो गई, ठीक है, एक आपकी ये वाली लाइन हो गई, ठीक है, और एक आपकी ये वाली लाइन होगी। तो ये ऐसे नंबर है जिन पे एक ऑड नंबर या एक इवन नंबर है, ठीक है। तो यानी कि टोटल दो वाली लाइन, चार वाली लाइन, छह वाली लाइन, अठारह के कितने में, छत्तीस में से कट गए एक बटा दो, ठीक है। और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है कि भाई आपसे ये बोल दिया जाए कि ऐसे बोल दिया जाए फाइव ऑन ईदर डाई, ठीक है, पाँच दोनों में से किसी एक पर, दोनों में से किसी एक पर पाँच भाई क्या होना चाहिए। तो कौन सी ऐसी लाइन है जिसमें दोनों में से एक पाँच होना चाहिए? तो एक ये वाली लाइन है बच्चों और एक ये वाली लाइन है। तो कितने केस हो गए, छह केस ये और छह केस ये, तो छह और छह बारह, लेकिन गलत आ जाएगा आंसर। क्यों? क्योंकि देखो जब आपने यहाँ से इसको गिना और यहाँ से इसको गिना तो ये वाला हिस्सा दो बार रिपीट हो गया, तो इसलिए क्या करेंगे, इस वाले को एक बार गिनेंगे, तो कितना, छह बार यहाँ और यहाँ से कितना, इसको हटा के गिनेंगे तो पाँच, यानी ग्यारह बटा छत्तीस, कितना आ गया, ग्यारह बटा छत्तीस। अब ये पाँच लिखा हो, दो लिखा हो, एक लिखा हो, तीन लिखा हो, चार लिखा हो, छह लिखा हो, सबके लिए आंसर यही रहेगा, ठीक है, ठीक। अब जैसे ये देख लो, अब एक और देख लो, sum is greater than, sum is greater than ten, भाई दोनों पासों का सम, दोनों पासों का सम दस से बड़ा होना चाहिए। किससे बड़ा होना चाहिए? दस से बड़ा होना चाहिए, ठीक है भाई। योग दस से अधिक, योग दस से अधिक होना चाहिए, ठीक है, अधिक हो। चलो, तो ऐसे कौन कौन से पासों का सम है जो दस से अधिक है? तो देखो इस लाइन में तो कोई नहीं है, क्यों? क्योंकि इसका हाईएस्ट छह और एक सात है। इस लाइन में भी कोई नहीं है क्योंकि इसका हाईएस्ट क्या भाई, छह और दो आठ है। इसका भी हाईएस्ट ये है छह तीन नौ है, तो ये भी नहीं होगा। इसका भी हाईएस्ट छह और चार दस है, क्योंकि दस से अधिक चाहिए, दस नहीं चाहिए, तो यानी ये चारों लाइन तो कट गई। इसमें भी देख लो पांच पांच तक तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि पांच और पांच दस, तो पांच और छह ग्यारह, एक केस आया। अब इस वाले में छह चार तक तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि छह और चार दस होता है, छह पांच ग्यारह, छह छह बारह, तो दो केस यहाँ एक केस यहाँ, तो मतलब तीन बटा कितना छत्तीस, कट गया कितना एक बटा बारह। तो मतलब इसी में से देख देख के आपको बताना भाई, इसी में से देख देख के आपको ये बताना है कि कौन कौन सी संख्या, कौन सी संख्या कैसी है और कितना कितना क्या क्या आएगा, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से आपका डाइस का भी टॉपिक खत्म हो गया, ठीक है। एक लास्ट टॉपिक और देख लो, मैं ये भी करा देता हूं, फिर खत्म ही हो जाएगा प्रॉपर तरीके से, ठीक है। देखो बच्चों, लीप ईयर, लीप वर्ष और एक आता है नॉर्मल ईयर, ठीक है, सामान्य वर्ष। तो बच्चों अगर आपसे पूछ ले, हमें पता है भाई दोनों में बावन बावन हफ्ते होते हैं, फिफ्टी फिफ्टी टू क्या होते हैं, वीक होते हैं, ये हमें पता है अच्छे से। तो कह रहा अगर मान लो, कह रहा है कि नॉर्मल ईयर में फिफ्टी थ्रीथ तिरपनवा मंडे हो, Monday, Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, कुछ भी, कोई भी एक दिन दे देगा, जरूरी नहीं है। देखो सबका आंसर सेम ही है, डे से आपको कोई लेना देना नहीं है, डे कोई सा भी हो आपको आंसर सेम ही रहेगा, ठीक है। अगर आपसे नॉर्मल ईयर में पूछता है प्रोबेबिलिटी ऑफ 53 डे, अब वो 53 डे कौन सा हो सकता है? मंडे भी हो सकता है, ट्यूसडे भी हो सकता है, वेडनेसडे भी हो सकता है, थर्सडे भी हो सकता है, फ्राइडे भी हो सकता है, सैटरडे भी हो सकता है और संडे भी हो सकता है, कोई सा भी दिन दे दे, प्रोबेबिलिटी बिल्कुल फिक्स रहेगी एक बटा सात, ठीक है। और अगर लीप ईयर में पूछता है आपसे 53 डे का, मतलब 53 मंडे का, ट्यूसडे का, वेडनेसडे का, थर्सडे का, ठीक है, फ्राइडे का, सैटरडे का या संडे का, तो आंसर रहेगा दो बटा सात। अब इसका रीजन भी बता देता हूं क्यों। देखो इसका रीजन देखो पहले, भाई टोटल दिन कितने हैं? 365, ठीक है, और भाई एक हफ्ते में दिन कितने होते हैं? सात, तो सात पंजे पैंतीस, बच गया एक, उतर गया पांच, दूनी चौदह, तो भाई देखो बावन हफ्ते तो पूरे पूरे होएंगे, एक दिन एक्स्ट्रा बच रहा है। अब वो एक दिन कुछ भी हो सकता है, मंडे भी, ट्यूसडे भी, वेडनेसडे भी, थर्सडे भी, फ्राइडे भी, सैटरडे भी, संडे भी, तो इसलिए आंसर हो गया एक बटा सात। अब यहां देखो, यहां दो बटा सात क्यों आया? अब यहां पे डिवाइड करो आप तीन सौ छियासठ, क्योंकि लीप ईयर में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, सात, तो भाई पांच बारी में जाएगा पैंतीस, बचेगा एक, नीचे उतरेगा छह, दो बारी में जाएगा चौदह, बचेगा दो। अब देखो कितना आ गया, दो बटा सात। अब ये दो बटा सात क्या क्या हो सकता है, यानी नीचे दो बच गए, दो दिन एक्स्ट्रा बच गए, तो दो दिन कौन कौन से हो सकते हैं भाई? मंडे ट्यूसडे हो सकता है, है ट्यूसडे वेडनेसडे हो सकता है, वेडनेसडे थर्सडे हो सकता है, ठीक है, थर्सडे फ्राइडे हो सकता है, फ्राइडे सैटरडे हो सकता है, ठीक है, सैटरडे संडे हो सकता है और संडे मंडे हो सकता है। तो देखो टोटल कितने केस बने, एक दो तीन चार पांच छह सात केस बने, और सात में से ऐसे दो केस बनेंगे जिसमें डे रिपीट हो रहे हैं। अगर आपसे मंडे पूछता है तो देखो एक बार मंडे, दो बार मंडे, ट्यूसडे पूछता है एक बार ट्यूसडे, दो बार ट्यूसडे, वेडनेसडे पूछता है एक बार दो बार, थर्सडे पूछता है एक बार दो बार, फ्राइडे पूछता है एक बार दो बार, सैटरडे पूछता है एक बार दो बार, संडे पूछता है एक बार दो बार। समझ में आ रही बात? तो बच्चों इस तरीके से करना चाहिए, समझ में आ रही बात? इस तरीके से करना चाहिए। ये सात केस तो है ही, तो सात, और कोई भी डे देख लो दो बार रिपीट हो रहा है, तो इसलिए दो बटा सात। और यहाँ पर टोटल ये एक डे बच रहा है तो एक, और कितने केस है सात, क्यों? क्योंकि सात दिन है। तो इस तरीके से ये लीप ईयर, लीप ईयर का और नॉर्मल ईयर का अगर क्वेश्चन आता है तो आपको इस तरीके से टैकल करना है, ठीक है। चलो, तो आपकी प्रोबेबिलिटी भाई पूरी तरीके से हो गई है खत्म। नेक्स्ट क्लास में बच्चों मैं इसके आगे का एक नया चैप्टर सर्कल शुरू करवाऊंगा, ठीक है। तो चलिए आज के समय यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।